Hello friends, welcome to my YouTube channel. पुराना से पुराना दांत Khaj khujali को ठीक करें, सिर्फ एक उपाय करना है आपको। जी हाँ दोस्तों, यदि आप पुराना से पुराना दांत Khaj khujali से परेशान हैं, एक्जिमा है, fungal infection हो गया है और वह जल्दी ठीक होने का नाम नहीं ले रहा है। कभी-कभी ऐसा होता है कि हमें जब भी इन्फेक्शन, fungal infection होता है तो तो ठीक तो हो जाता है बट फिर हो जाता है, यानी कि दोबारा बार बार होने की समस्या है। तो आप इस नुस्खा को एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको काफ़ी लाभ होगा और fungal infection, दांत Khaj khujali, एक्जिमा को जड़ से ख़त्म कर देता है यह नुस्खा। इतना इफ़ेक्टिव और इतना असरदार है यह घरेलू नुस्खा। यदि आप एक बार ट्राई करेंगे तो यकीन मानिए fungal infection को आप जड़ से ख़त्म कर सकते हैं और दोबारा होने की चांस बिल्कुल भी नहीं होगी। इतना ज़बरदस्त का यह नुस्खा है और इतना इफ़ेक्टिव और इतना असरदार यह घरेलू नुस्खा है, जिसका आप एक बार प्रयोग करते हैं दांत Khaj khujali पे तो आपको दांत Khaj khujali जड़ से ख़त्म हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, फ्रेंड्स, हम सभी जानते हैं लहसुन। आप सोचेंगे कि दांत Khaj khujali को ठीक करने के लिए लहसुन को हम क्या करेंगे, लेकिन दांत Khaj khujali को जड़ से ख़त्म करने में लहसुन बहुत बहुत ही उपयोगी होता है। सिर्फ लहसुन ही नहीं, आगे के वीडियो में और मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि इसमें आपको क्या ऐड करना है ताकि ये और ज़बरदस्त का नुस्खा बन जाए और दांत Khaj khujali को जड़ से ख़त्म करने में बहुत ही मददगार साबित हो सके। तो फ्रेंड्स, लहसुन लेना है, आप चार से पाँच इसको कलियाँ लें और इसको छिल छील ले, यानी कि छिलके को हटा देना है और इसको अच्छे तरीके से आपको कुचलना है। जी हाँ दोस्तों, लहसुन को आपको जैसे कि ऐसे बारीक कट नहीं करना है, चाहे तो आप इसको अच्छी तरीके से कुचल लें ताकि जो लहसुन का आपका जो रस है, लहसुन का जूस है वो निकल सके। या तो चाहे तो आप लहसुन को ग्राइंडिंग कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा लहसुन ग्राइंडिंग करना मुश्किल हो जाएगा, तो आप ऐसे ही कद्दूकस कर लें और उसका थोड़ा सा जूस ले लें। एक चम्मच के बराबर में जूस लेना है, ज़्यादा नहीं, एक चम्मच के बराबर ही जूस बहुत ज़्यादा है दांत Khaj khujali को जड़ से ख़त्म करने के लिए। जब भी आप लगाए तो ताज़ा बनाकर और इसे लगाए तो ज़्यादा इफ़ेक्टिव और ज़्यादा असरदार होगा। उसके बाद जो हम इसमें ऐड करेंगे वो करेंगे कोकोनट ऑयल, यानी कि नारियल तेल लेना है। फ्रेंड्स, नारियल तेल भी बहुत बहुत ही इफ़ेक्टिव होता है दांत Khaj khujali एक्जिमा को जड़ से ख़त्म करने में। ऐसे भी हम फेस पे या कहीं भी ड्राई स्किन हो जाता है तो नारियल तेल का हम प्रयोग करते हैं, नारियल तेल लगाते हैं। तो ऐसे ही हमें दांत Khaj khujali को ठीक करने के लिए नारियल तेल का अभी यहाँ हम प्रयोग करेंगे। तो आपको एक चम्मच के बराबर में लेना है नारियल तेल। यदि आप ज़्यादा मात्रा में बना रहे हैं तो आप उस अनुसार नारियल तेल ज़्यादा ले सकते हैं। तो पाँच से छः लहसुन के कलिया को छीलना है, उसके बाद एक चम्मच के बराबर में या आधा चम्मच के बराबर में लहसुन का जूस लेना है। उसके बाद यानी कि रस और नारियल तेल एक चम्मच के बराबर में, इसको अच्छी तरीके से आप मिला लें। चाहे तो हल्का गुनगुना कर सकते हैं या ऐसे भी आप लगा सकते हैं।
आपका यदि गुनगुना करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, नहीं तो ऐसे भी ये नुस्खा बहुत ही इफेक्टिव है और बहुत ही अच्छा वर्क करता है, तो आप ऐसे भी लगा सकते हैं। जहाँ पर भी दांत खाज खुजली हुआ है उस स्थान पे दिन में दो से तीन बार ज़रूर लगाएं और देखेंगे दो दिन में ही दांत खाज खुजली को आपको काफ़ी आराम मिलेगा। और तीन से चार दिन लगाएंगे तो आपको दांत खाज खुजली को जड़ से ख़त्म कर देगा यह नुस्खा। बहुत ही इफ़ेक्टिव है, बहुत ही आसान है, क्योंकि नारियल तेल और लहसुन आपको आसानी से घर में अवेलेबल होगा, तो आप इस नुस्खा को आसानी से कर सकते हैं और दांत खाज खुजली से छुटकारा पा सकते हैं। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई करें। यदि आप दांत खाज खुजली से परेशान हैं तो इस नुस्खा को एक बार अवश्य ट्राई करें ताकि आप इसका लाभ उठा सकें। जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और बेल आइकन को हिट करें ताकि हमारा जो भी न्यू वीडियो है वो आपको सबसे पहले मिलेगी। मिलती हूँ अगले एक न्यू वीडियो में एक न्यू टॉपिक के साथ। Thanks, thanks for watching. नमस्कार।